दोस्तों, एसोसिएशन फॉर डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्स, इस संस्था कह लीजिए या फिर इस पूरी ऑर्गेनाइजेशन कह लीजिए, इसने सरकार की नाक में दम करके रख दिया है दोस्तों। इससे पहले sbi को लेकर ये supreme court पहुंचा था और वहां सरकार की सारी मंशा पर पानी फिर गया, एक एक करके सारा कच्चा चिट्ठा बाहर आ गया। 15 मार्च को जो पूरा ब्यौरा है वो पता चल जाएगा कि किसने किसको पैसे दिए, कितने पैसे दिए, इलेक्टोरल बॉन्ड किसने कितने खरीदे, सबको पता चल जाएगा दोस्तों। ये adr की ही then है। अब adr ने चुनाव आयुक्त की नियुक्ति पर भी सवाल खड़े कर दिए हैं। दोस्तों, आपको याद होगा कि चुनाव आयुक्त की नियुक्ति के लिए supreme court ने आदेश दिया था और वो आदेश जो दिया गया था उस आदेश में माननीय supreme court की तरफ से एक पैनल का गठन किया गया था, जिस पैनल में एक नेता प्रतिपक्ष होंगे, प्रधानमंत्री जी होंगे, साथ में होंगे सीधे तौर पर CJI, देश के CJI होंगे। लेकिन बाद में सरकार एक ऑर्डिनेंस लेकर आती है और उसे पेश किया जाता है दोस्तों संसद में। तो पूरा का पूरा जो फैसला था उसको सरकार ने पलट दिया। उसमें क्या हुआ, CJI साहब को उस पूरे पैनल से अलग थलग कर दिया गया। उस पैनल में किस किस को रखा रखा गया, आ, हमारे देश की सरकार के केंद्रीय मंत्री को रखा जाएगा, इसके अलावा नेता प्रतिपक्ष को रखा जाएगा और देश के प्रधानमंत्री उस पैनल का हिस्सा होंगे। वो चुनेंगे कि देश का चुनाव आयुक्त अगला कौन होगा, चुनाव आयोग का चुनाव आयुक्त जो होगा कौन होगा। 14 मार्च को दोस्तों मीटिंग होने वाली है। किस बात को लेकर ये मीटिंग होने वाली है? चुनाव आयुक्त की नियुक्ति को लेकर, क्योंकि बीते दिनों एक चुनाव आयुक्त अनूप चंद्र पांडे ने तो चलिए इस्तीफा दे ही, उन्होंने रिटायर होने के बाद वो तो रिटायर हो गए थे तो पद खाली हो गया था। लेकिन जो गोयल साहब हैं, यहाँ दोस्तों एक और चुनाव आयुक्त, उन्होंने इस्तीफा बीते दिनों दे दिया। अब उन्होंने जब इस्तीफा दिया तो इसके बाद सवाल खड़े होने लग गए कि अब जो नियुक्ति होने वाली है, क्या सरकार अपनी मनमर्जी से कोई ऐसा व्यक्ति चुनाव आयुक्त के पद पर बैठाएगी जिससे कि सरकार को, खासकर हमारे देश की सत्ताधीन पार्टी को चुनाव में फायदा हो? सवाल ये उठाए जा रहे थे दोस्तों। ऐसे में अब adr दोबारा supreme court की चौखट पर पहुंच गया है। supreme court से उसने याचिका दायर करते हुए मांग की है। याचिका में क्या कुछ कहा है, मांग क्या की गई है, बताऊंगी इस खबर में। आखिर तक इस वीडियो को जरूर देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है jayanti झा और आप देख रहे हैं the Kantap. दोस्तों, बहुत ही दिलचस्प मामला supreme court से सामने आया है। ये जो मामला है adr से जुड़ा हुआ है, एसोसिएशन फॉर डेमोक्रेटिक रिफॉर्म से जुड़ा हुआ है, prashantbhushan से जुड़ा हुआ है। दोस्तों, prashantbhushan बताया जा रहा है adr की तरफ से फिर से supreme court पहुंच गए हैं और supreme court में उन्होंने अर्जी दाखिल करते हुए अर्जेंट हियरिंग की मांग की है, यानी जल्द से जल्द सुनवाई की मांग उन्होंने की है। मुद्दा क्या है? मुद्दा चुनाव आयुक्त की नियुक्ति से जुड़ा हुआ मुद्दा है दोस्तों। इससे पहले supreme court ने क्या कहा था ये सबको याद है। हालांकि अगर देखा जाए, कायदे से देखा जाए तो supreme court के फैसले के बाद अगर सरकार संसद में कोई कानून लेकर आती, कोई बिल लेकर आती है, उसको कानून में तब्दील कर देती है दोस्तों, तो फिर supreme court के लिए मुश्किल हो जाता है उस कानून में बदलाव करना। हालांकि आगे जाकर पता चलेगा कि क्या-क्या क्लॉजेस सामने आएंगे और supreme court की तरफ से क्या कहा जाता है। मगर adr ने अपनी याचिका में क्या कुछ कहा है, बिना देर के आपको मैं बता देती हूं। आपकी स्क्रीन पर इस वक्त वो खबर है दोस्तों जिसका जिक्र मैं यहाँ शुरुआत से कर रही हूं। ये जो खबर है ये कहती है कि लोकसभा चुनाव से ठीक पहले एक चुनाव आयुक्त ने इस्तीफा दे दिया था जिनका नाम arungoyal है, लेकिन अब माना जा रहा है कि पीएम मोदी की एक कमेटी उनकी नियुक्ति करेगी, यानी नए चुनाव आयुक्त की नियुक्ति करेगी। आयोग में आयुक्त के दो पद खाली हैं, मुख्य चुनाव आयुक्त के पद पर राजीव कुमार अभी भी विराजमान हैं, लेकिन सिर्फ और सिर्फ एक चुनाव आयुक्त, एक मुख्य चुनाव आयुक्त के जरिए दोस्तों हो सकता है कि चुनाव आयोग जो है रन ना किया जाए, इसलिए कुछ भी करके दो में से कम से कम एक चुनाव आयुक्त के पद पर तो अभी फिलहाल भर्ती या कह लीजिए नियुक्ति करनी पड़ेगी सरकार को। इसलिए सरकार चौदह चौदह मार्च को मीटिंग करने वाली है और उसके तहत यही पैनल डिसाइड करेगा, प्रधानमंत्री जी, नेता प्रतिपक्ष और एक केंद्रीय मंत्री डिसाइड करेंगे, पैनल डिसाइड करेगा कि कौन अगला चुनाव आयुक्त बनेगा। तो ये जो खबर है ये कहती है कि adr इसको लेकर supreme court पहुंच गया है और adr ने supreme court में याचिका दाखिल की है। याचिका दाखिल करते हुए adr के जो वकील हैं prashantbhushan साहब, इन्होंने supreme court से जल्द सुनवाई की मांग की है। जस्टिस संजीव खन्ना ने नियमों के तहत सुबह के लिए याचिका को मेंशन करने का निर्देश जो है दिया है। अब सवाल सीधा सा आप, आप समझ सकते हैं इस बात से कि prashantbhushan ने अर्जेंट हियरिंग की अपील की, जस्टिस संजीव खन्ना ने इसको लिस्ट कर लिया है दोस्तों, और इस पूरे मामले पर सुनवाई होगी। इसको अर्जेंट हियरिंग के लिए देखा गया है क्योंकि आप समझिए आज जब मैं वीडियो शूट कर रही हूं 12 मार्च हो गया, अगर आगे इस वीडियो अगर आप देखेंगे, गौर करेंगे तो 14 मार्च में आने में दो दिन मात्र बाकी रह गए, दो दिन से भी कम वक्त बाकी रह गया है। अगर कल इस पर सुनवाई नहीं होती है तो फिर दिक्कत हो जाएगी दोस्तों, क्योंकि 14 मार्च को वो पैनल डिसाइड कर लेगा कि चुनाव आयुक्त के पद पर किसको विराजमान करवाना है। मैं आगे आपको बताऊंगी कि संजय मिश्रा के नाम की भी चर्चा चल रही थी, उस पर भी थोड़ा गौर करेंगे। हालांकि इससे पहले हमने उसका जिक्र किया था, लेकिन उससे पहले आप ये खबर सुनिए। supreme court ने इस पूरे मामले पर बड़ा फैसला दिया था। अब नियुक्ति पर 14 मार्च को मीटिंग होगी और मीटिंग से पहले पहले इस पूरे मामले पर सुनवाई हो सकती है supreme court में। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की अगुवाई वाली तीन सदस्यीय चयन समिति चौदह मार्च दोपहर 12 बजे पहली मीटिंग कर रही है और इस मीटिंग में ही निर्वाचन आयोग में दो आयुक्तों के खाली पदों पर भर्ती के लिए जो नाम विमर्श के लिए दिए गए हैं, उन नामों पर विचार किया जाएगा। नियुक्ति के लिए नाम जो दिए गए हैं, आगे आपको बताने की कोशिश करूँगी दोस्तों। उससे पहले आप जरा इस खबर पर गौर कीजिए। ये जो खबर है साफ़ तौर पर देखिए कहती है कि इस पूरे मामले को लेकर supreme court ने इससे पहले फैसला दिया था, जनवरी महीने में फैसला दिया गया था। एक बड़े फैसले में मुख्य चुनाव आयुक्त और अन्य चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति के लिए एक कमेटी का गठन किया गया था supreme court के फैसले के मुताबिक, और प्रधानमंत्री, विपक्ष के नेता और मुख्य न्यायाधीश को कमेटी का हिस्सा बनाया गया था। लेकिन बाद में क्या होता है, सरकार संसद में बिल लेकर आती है और फिर जो हुआ वो आपकी नज़रों के सामने है दोस्तों। पूरा का पूरा फैसला जो है सरकार ने बदल दिया या कह लीजिए पलट दिया। arungoyal के इस्तीफे के बाद से दो पद खाली हो चुके हैं। अर्जेंटली कुछ भी करके जल्द से जल्द इस पद पर किसी ना किसी की नियुक्ति करनी पड़ेगी दोस्तों। ये अर्जेंसी है क्योंकि चुनाव मुहाने पर आकर खड़ा है, लोकसभा चुनाव से पहले पहले ये काम कर, खत्म करना पड़ेगा, वरना ऐसे चुनाव नहीं हो पाएगा। तो उससे पहले पहले ये काम हो जाएगा। अब सबसे ज़्यादा ज़रूरी चर्चा किसके नाम की चल रही है? सबसे ज़्यादा ज़रूरी चर्चा दोस्तों चल रही है ईडी के पूर्व डायरेक्टर संजय कुमार मिश्रा के नाम पर। संजय कुमार मिश्रा ईडी के पूर्व डायरेक्टर, जिनको एक बार नहीं, दो बार नहीं, तकरीबन तीन बार तीन बार से ज़्यादा भी देना चाहती थी सरकार एक्सटेंशन, और हो सकता है मिला भी उनको। तो संजय मिश्रा, जिन पर सरकार मेहरबान थी कि हमको तो ईडी का यही वाला डायरेक्टर चाहिए दोस्तों, उन्हीं संजय मिश्रा साहब की नियुक्ति अब ऐसा बताया जा रहा है कि हो सकती है कि इनके पद पर, मुख्य चुनाव आयुक्त के पद पर उनकी नियुक्ति हो सकती है। हालाँकि नामों की चर्चा है, पुष्टि अभी इस बात की नहीं हुई है, ये बात हम क्लियर करना चाहते हैं। लेकिन अगर मान लीजिए कि इसमें एक परसेंट, दो परसेंट की भी सच्चाई है कि संजय मिश्रा को बनाया जा सकता है, तो ये कहाँ तक सही होगा दोस्तों? और अगर ये हो गया मान लीजिए, तो क्या ये निष्पक्ष चुनाव प्रक्रिया पर एक बड़ा सवाल खड़ा नहीं करेगा? आप ही बताइए, अपनी राय बताइएगा दोस्तों। adr ने जो याचिका दायर की है supreme court में, उस याचिका को आप कितना सही मानते हैं? adr ने इससे पहले सरकार की नाक में जो दम किया था, नाको चने चबाए सरकार को, उस पर आप क्या मानते हैं? और आगे क्या हो सकता है दोस्तों, आपकी राय क्या है, आपका आकलन क्या कहता है, कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। फिर मुलाकात होगी आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।